नमस्कार दोस्तो भारत और कनड़ा के बीच में जो नया तनाब है वो बढ़ता ही जा रहा है ये एक दुखत बात है कि दोनों ही लोकतांत्रिक देशों के लिए अपसो जनक है शुरुवात जो है FTA से हुई यानि फ्री ट्रेड के लेकर जो डील होनी थी उसको स्थगित करके हुई जो की अक्टूबर महीने में होनी थी और अब कब होगी इसकी कोई भी बात सामने नहीं है और उसके बाद कनड़ा के परधानमंदरी के दुआरा दिये गए अपने संसर्द में बयान से हुई आतंकी हरदीप सिंग निजजर की हत्या में उन्होंने कहा कि भारतियों का हाथ है अगर है तो ठोस परमान पेस करे इसके बाद उन्होंने भारतिय डिप्लोमेंट को कनड़ा से निकाल दिया गया और उसके जवाबी पक्ष में विदेश मंत्राले के दुआरा कनड़ा के डिप्लोमेंट को जो है एडवाईजरी जारी की कि यहां से पाल दिन में भारत से रवाना हो जाए बिवाद यहां थमने का नाम नहीं ले रहा है आगे बिवाद यह जारी हुआ कि कनड़ा की तरब से एक एडवाईजरी जारी करी गई और भारत के कुछ चिनित स्थानों को चिनित करके कहा गया कि कनड़ा के नागरिकों को यहां जाने से बचना चाहिए और फिर भारत ने जबावी पक्ष में एक एडवाईजरी जारी करी वहाँ पे रहने वाले भारतियों के लिए और कहा कि कनड़ा के अंतरगर जो है भारत विरोधी अत्य गतिविदियां अत्य दिक बढ़ रही है जिसको लेकर उन्हें सतरक रहना चाहिए आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अभी कनड़ा में 2,30,000 जो हैं भारतिय चात्र और 7,80,000 अनिवासी भारतिय रहते हैं और इनको किसी भी प्रसानी से बचाना भारत सरकार की जिम्मेदारी है जिसको लेकर की दिसानिर्देश जारी किये थे और कनड़ा के सरकार के दुआरा ये जारी एडवाइजरी जो है उन्होंने खारीज कर दी कहा कि कनड़ा सुख्चित है सेफ है